नमस्कार दोस्तों, मैं सुमन Chaudhary success plus Academy platform पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्री कोलंबियन पीरियड की एक और मेजो अमेरिकी सभ्यता के बारे में, जिसका नाम है tarascan civilization, या इसे purepecha civilization भी कहते हैं। Purepecha civilization की history, जियोग्राफी, इसके पॉलिटिकल स्ट्रक्चर, इसके सोशल स्ट्रक्चर और इसके रिलीजन को जानने से पहले हम थोड़ा सा बैकग्राउंड जान लेते हैं। आप सभी को पता होगा कि क्रिस्टोफर कोलंबस को अमेरिका का खोजकर्ता कहा जाता है। उसने अमेरिकी महाद्वीप की कोई खोज नहीं करी थी, बल्कि उसने अटलांटिक ओशन से यूरोप से अमेरिका जाने का एक रास्ता खोजा था। और ये बात भी सही है कि यूरोपियंस को और बाकी दुनिया को उस समय ये पता नहीं था कि अमेरिका की ज़मीन दुनिया के नक्शे पे एग्जिस्ट भी करती है या नहीं, और यहाँ पे कोई लोग रहते भी हैं या नहीं। जब ये व्यक्ति एज ऑफ एक्सप्लोरेशन के दौर में Spain से चल के इंडिया की खोज के लिए निकला और एक्सीडेंटली ये अमेरिका पहुंच गया, और यहाँ पे जाके ये देखता है कि ये तो एक नई ज़मीन है जिसका पूरी दुनिया को पता ही नहीं है, और यहाँ पे अलग-अलग कल्चर के लोग रह रहे हैं, यहाँ पे दर्जनों सभ्यताएं रह रही हैं, उनका अपना पॉलिटिकल स्ट्रक्चर है, अपना सोशल स्ट्रक्चर है, अपना रिलीजन है, तो ये अलग लोग हैं। और ये बात जब जाके इसने यूरोप के लोगों को बताई तो सभी यूरोप के लोग जो हैं, बड़े-बड़े जो देश थे, चाहे वो ब्रिटेन हो, फ्रांस हो, डेनमार्क हो, इन सभी देशों ने इस अमेरिका की ज़मीन का एक्सप्लोरेशन करना शुरू कर दिया। अब अमेरिका की ज़मीन की मैं जब बात कर रहा हूँ तो अमेरिका देश की बात नहीं कर रहा हूँ, अमेरिकी कॉन्टिनेंट्स की बात कर रहा हूँ, जिसमें नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका दोनों महाद्वीप आते हैं। यहाँ पे लोग आए तो यहाँ पे दर्जनों सभ्यताएं रह रही थी। तो जो सभ्यताएं यहाँ पे रह रही थी क्रिस्टोफर कोलंबस की यात्रा से पहले, उनको कहा जाता है प्री कोलंबियन सिविलाइजेशन। तो अमेरिका के इतिहास को हम दो भागों में पढ़ते हैं, एक प्री कोलंबियन एरा, एक post Columbian era. Pre Columbian era के ऊपर मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया था जिसमें मैंने इन सभी सभ्यताओं का ब्रीफ इंट्रोडक्शन आपको दिया था, और उसके बाद मैंने आपसे वादा किया था इन सभी सभ्यताओं को हम अलग-अलग भी पढ़ेंगे। उस दौर की जो अमेरिका की जो मेजर सिविलाइजेशंस थी, उसमें mesoamerica की कुछ सभ्यताएं बहुत पॉपुलर थी, जिसमें माया सभ्यता को हम पढ़ चुके हैं, एज़टेक सभ्यता को पढ़ चुके हैं, ओल्मेक सभ्यता को पढ़ते पढ़ चुके हैं, टियोटिचकोहान सभ्यता को पढ़ चुके हैं। एंडीज सिविलाइजेशन में जो एंडीज माउंटेन रेंज के आसपास के सिविलाइजेशन थे, उसमें इनका सभ्यता बहुत इंपॉर्टेंट थी, इसको भी हम पढ़ चुके हैं। तो ये सभी सभ्यताएं यहाँ पे थी जब तक यूरोपियंस यहाँ पे नहीं आए थे। लेकिन उसके बाद जब यूरोपियंस यहाँ पे आए और वो अपने साथ बहुत कुछ लेके आए, एक तो एडवांस वेपन्स लेके आए जो कि इनको यहाँ से, इन नेटिव लोगों को यहाँ पे खदेड़ने में उनको आसानी हुई। साथ ही वो अपने साथ बहुत सारी डिजीज़ भी लेके आए, जिसमें स्मॉल फॉक्स एक बहुत ही खतरनाक डिजीज़ थी, बीमारी थी जिसका किसी के पास उस समय इलाज नहीं था, और स्मॉल फॉक्स की वजह से अमेरिकी महाद्वीपों की आधी आबादी तकरीबन खत्म हो गई। और भी कई सारी बीमारियां वो यहाँ पे लेके आए थे, और उसके बाद ये सभ्यताएं कमजोर पड़ गई, और उसके बाद यूरोपियंस ने अमेरिकी महाद्वीपों महाद्वीपों के ऊपर कंट्रोल कर लिया। और ये मैप आप देख सकते हैं उस दौर का, अगर आप देखें सत्रहवीं शताब्दी का, अठारहवीं शताब्दी का, तो आपको ऐसा मैप अमेरिका का दिखेगा जिसमें ये वाला जो क्षेत्र है, जिसमें हम मेनली अमेरिका की बात करते हैं, अमेरिका देश की बात करते हैं, ये ब्रिटेन के अंडर में था। ये वाला जो क्षेत्र है ये, ये भी ब्रिटेन के अंडर में था। ये वाला जो क्षेत्र है इसकी बात कर रहा हूँ जो थर्टीन कॉलोनी थी। ये ब्लू वाला मैप जो है ये फ्रांस की कॉलोनी था। ये जो सबसे बड़ा भाग जो दिख रहा है ग्रीन वाला, ये स्पेन की टेरिटरी था। स्पेन ने बहुत बड़े क्षेत्र को अपने अंडर ले लिया था, अपने कंट्रोल में ले लिया था। और यहाँ के जो बड़े-बड़े सिविलाइजेशंस थे, जिसमें एजटेक सिविलाइजेशन है, अभी की जो सिविलाइजेशन जिसकी हम बात कर रहे हैं tarascan civilization, उनको हरा के, इनका सिविलाइजेशन को हरा के अपनी कॉलोनी का बहुत बड़ा विस्तार कर लिया था। इस तरफ आपको ये भी दिखेगा जो पोर्टुगीज टेरिटरी है वो भी, और पोर्टुगीज उस समय भारत में भी पहुंच चुके थे। आपको पता है वास्को डे गामा चौदह सौ अट्ठानवे में भारत में पहुंचा था। तो इस तरीके की स्थिति थी कि एज ऑफ एक्सप्लोरेशन के बाद दुनिया की नई जगहों का एक्सप्लोरेशन हुआ और ये जो क्षेत्र है इनके कंट्रोल में आ गए। और आज अगर आप दुनिया में ये जो अमेरिकी महाद्वीप हैं इनका नक्शा देखेंगे तो आपको यहाँ पे दिखेगा Canada, America, Mexico, Brazil, South America में बोलिविया, ये सब देश दिखेंगे। तो आज की जो डेमोग्राफी है, जियोग्राफी है, इनका पॉलिटिकल मैप है वो पूरी तरह से बदल चुका है। लैंड वही है लेकिन अलग-अलग समय पे अलग-अलग पॉलिटिकल यूनिट्स ने यहाँ पे अपना कंट्रोल रखा है। अब यहाँ पे ज़्यादातर देश जो हैं वो यूरोप की गिरफ्त से या यूरोप से आज़ाद हो चुके हैं, इंडिपेंडेंट हो चुके हैं, लेकिन यहाँ की डेमोग्राफी बदल गई है। यहाँ के जो नेटिव लोग हैं उनकी पॉपुलेशन बहुत कम बची है। ज़्यादातर जो पॉपुलेशन है वो यूरोपियंस यहाँ पे आके सेटल हुए उन्हीं की है। अब इनमें से हम बात करते हैं फाइनली tarascan civilization की, tarascan empire की, जिसका मैप आपको दिखेगा mesoamerica में। ये है mesoamerica, जहाँ पे मेनली आज के समय mexico और इसके आसपास के देश बसे हुए हैं। अगर आपको वर्ल्ड मैप में देखेंगे तो अमेरिकी महाद्वीप के इस क्षेत्र में आपको ये दिखेगा। इसकी और ढंग से जियोग्राफी देख लीजिए, ये tarascan civilization का मैप है, tarascan empire का मैप है, जिसकी राजधानी थी टिजिन्स चौहान। ये नाम मैं सही से प्रोनाउंस नहीं कर पाता हूँ कई बार, क्योंकि स्पेनिश नाम होते हैं या इनकी लोकल लैंग्वेज के नाम होते हैं, अमेरिकी जो नेटिव लैंग्वेज थी उनके नाम होते हैं, तो ये मुश्किल नाम होते हैं, लेकिन आप पढ़ पा रहे हैं यहाँ पे tarascan civilization की राजधानी थी। उसके बगल में ही एक और पावरफुल एम्पायर था जिसका नाम था Aztec civilization. ये भी एक ताकतवर एम्पायर था, लेकिन ये भी 1521 में स्पेनिश लोगों के गिरफ्त में आ गया और स्पेनिश लोगों ने इसको हरा दिया। दो पावरफुल एम्पायर आसपास थे एक दूसरे के, तो दोनों के बीच में कुछ टसल्स भी थी, उनके भी हम बात करेंगे। तो सबसे पहले थोड़ा सा इसका ब्रीफ इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। tarascan civilization को tarascan civilization नाम तो दिया था स्पेनिश लोगों ने, इसका ओरिजिनल नाम था Purépecha civilization. ये खुद को Purépecha civilization कहते थे, Purépecha कहते थे। Purépecha का वैसे शाब्दिक अर्थ होता है कॉमनर। कॉमन लोग जो होते हैं उनको Purépecha कहा जाता है, लेकिन ये अपने आप को क्यों कहते थे वो एग्जैक्ट हमें नहीं पता। इसका एक और नाम भी है, वो है Iréchikwa. Iréchikwa, tarascan, Purépecha की जब बात हो तो तीनों एक ही सभ्यता की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। आज के समय अगर इनकी जियोग्राफी की बात करें तो western Mexico, western southern Mexico में ये सिविलाइजेशन रहा था एक दौर में, लगभग 1300 सीई से लेके 1530 में जब Spain ने इसको पूरी तरह से कैप्चर नहीं कर लिया, कॉन्क्वेस्ट नहीं कर लिया, तब तक ये सभ्यता यहाँ पे रह रही थी। तकरीबन 80,000 के आसपास इनकी आबादी थी और उस दौर में इन्होंने Aztec Empire, जो कि उस समय का Mesoamerica का सबसे ताकतवर साम्राज्य था, उससे भी rivalry मोल लेने के बावजूद अपने आप को प्रोटेक्ट रखा। इन्होंने एज़्टेक साम्राज्य के अधीनता कभी स्वीकार नहीं करी। इनके बीच में कई सारे वॉर्स हुए हैं, लेकिन फिर भी ये अपने आप को प्रोटेक्ट करने में सफल रहे। लेकिन Spain के सामने इन्होंने घुटने टेक दिए। बिना लड़ाई के ही इन्होंने एक बार तो 1522 में घुटने टेक दिए थे, उनके वैसाल स्टेट बन गए थे, लेकिन 1530 में एक बड़े इन्वेजन के तहत स्पेनिश लोगों ने इनको कैप्चर कर लिया था। ऐसी चीजें हुई। ये लोग अपने स्किलफुल metalworking के लिए जाने जाते हैं, अपने आर्ट एंड आर्टिक्राफ्ट के लिए जाने जाते हैं। इनका जो सिरेमिक वर्क है और इनकी vibrant textile है उसके लिए भी ये लोग जाने जाते हैं। इनका जो रूलर था उसको कहा जाता था कजॉन की, कजॉन सी या कजॉन की इसको कहा जाता था, किंग को ये कहा जाता था बेसिकली। और इनका काफ़ी सफोस्टिकेटेड और बहुत ही संयुक्त रूप से एक सेंट्रलाइज पॉलिटिकल स्ट्रक्चर हुआ करता था, सोशल पॉलिटिकल स्ट्रक्चर बहुत ही सफोस्टिकेटेड हुआ करता था। खुद का इनका अपना एक रिलीजन भी था, उसकी भी हम बात करेंगे आगे चल के। तो इस तरीके का ये एम्पायर था। इस क्षेत्र की मैं आपसे यहाँ पे बात कर रहा हूँ। तकरीबन 1300 से 1530 के बीच में हम इस क्षेत्र की बात करेंगे कि किस तरह से इस क्षेत्र में यहाँ के लोग रहे, किस तरह से उनका राइज हुआ, किस तरह से उनको उन्होंने अपनी सभ्यता का प्रचार किया, विस्तार किया और उसके बाद अंततः उनका डिक्लाइन कैसे हुआ उसकी हम बात करेंगे। ओलमेक लोगों को हम पढ़ चुके हैं, मिस्टेक और जैपोटेक को हम आने वाले वीडियोस में पढ़ेंगे। एज़्टेक को पढ़ चुके हैं, माया को पढ़ चुके हैं, इनका को पढ़ चुके हैं। टिनोटिल्टान जो है वो एज़्टेक की राजधानी थी और टियोटिचकुआन एक अलग सिटी भी थी, एक अलग सभ्यता भी थी जो कि काफ़ी पहले थी, उसको भी हम पढ़ चुके हैं। तो ये mexico का मैप है जहां पे आपको चीजें दिख रही होंगी। इस एम्पायर के लोग जो थे उनको tarasco कहा जाता था। tarasco एक ट्राइब थी, उन लोगों ने इस सभ्यता को बसाया, इस एम्पायर को फाउंड किया, इसीलिए इस सभ्यता को नाम ही tarascan civilization कहा जाने लगा। और ये जो नाम है ये दिया था किसने? कॉलोनिस्ट ने दिया था, स्पेनिश कॉलोनिस्ट ने इनको ये नाम दिया था। ये खुद को tarasco नहीं बुलाते थे, खुद को खुद को तो Purépecha ही बुलाते थे, लेकिन स्पेनिश लोग इनको tarasco बुलाते थे, इसलिए इस सभ्यता का नाम ही इन्होंने tarascan civilization कह दिया। ये जो शब्द है tarasco, इसका वैसे मीनिंग होता है पेरेंट इन लॉ और चाइल्ड इन लॉ। ये मतलब ऐसा होता है, हालांकि इसका सभ्यता से जोड़ के कोई आप मतलब निकाल नहीं सकते, लेकिन इस तरीके का ये वर्ड होता है। लेकिन खुद को Purépecha बुलाते थे, जिसका मतलब होता है कॉमनर।
अब बात आती है कि ये जो सिविलाइजेशन है प्योर पेचा, इस सिविलाइजेशन के जो नेटिव्स थे, जो ओरिजिनल हैबिटेंट थे, जो आगे चल के उनकी पुश्तें चलती आ रही थी, आज भी उनकी पुश्तें चलती आ रही हैं और तकरीबन आज के समय Mexico के इस साउथ ईस्टर्न क्षेत्र में आपको तकरीबन साउथ वेस्टर्न क्षेत्र के अंदर आपको एक लाख चालीस हजार के आसपास इस सभ्यता के लोग देखने को मिलेंगे, उनके वंशज, उनके डिसेंडेंट्स आपको देखने को मिलेंगे, जो कि इनकी लैंग्वेज बोलते हैं, इनके कल्चर को थोड़ा बहुत अपनाते हैं। तो इस तरह से चीजें चल रही हैं। तो western Mexico के इस क्षेत्र की बात कर रहा हूँ, ईस्टर्न ही वेस्ट, western Mexico की मैं बात कर रहा हूँ, जहाँ पे आज भी ये लोग रहते हैं, लेकिन संख्या में बहुत कम है, एक लाख चालीस हजार ही है। हालांकि उस दौर में अस्सी हजार थे, तो अस्सी हजार अगर वो लोग आगे बढ़ते तो आज उनकी संख्या लाखों में हो जाती, हो सकता है करोड़ों में हो जाती, लेकिन सिर्फ एक लाख चालीस हजार ही हैं, क्योंकि इनको ज्यादा फैलने नहीं दिया गया, क्योंकि यहाँ पे कॉलोनियल रूल स्टैब्लिश हो गया था। अब इनके सोर्स ऑफ history की बात कर लेते हैं। देखिए, हमने अमेरिका के इतिहास की बात करी, जब से होमोसेपियंस यहाँ पे आए थे, मैंने वो प्री कोलंबियन एरा वाला वीडियो जब आपको बताया था, उसमें मैंने बताया था कि पंद्रह हजार साल पहले अमेरिकी महाद्वीप में होमोसेपियंस की एंट्री हो चुकी थी एशिया के रास्ते। लेकिन उस दौर के जो, जो यहाँ के लोग थे उनको क्या कहा जाता था, पैलियो इंडियंस कहा जाता था। पैलियो इंडियंस यहाँ पे रहे। उसके बाद अलग-अलग तरीके की यहाँ पे एज आई, आइस एज आई, और भी कई सारी यहाँ पे एजेस आई, प्री क्लासिकल एरा आया। लेकिन उस दौर का हमें जो है एविडेंस ही मिलता है, आर्कियोलॉजिकल एविडेंस हम निकाल पाते हैं, रिटन history हमारे पास है नहीं और बहुत कम चीज़ें हमें पता चलती हैं। इसीलिए हम प्योर पेचा को भी अगर बहुत पीछे जाके देखेंगे कि इनके ये किसके वंशज थे तो हमें ज़्यादा चीज़ें पता नहीं चलेंगी। लेकिन आर्कियोलॉजिकल रिकॉर्ड्स और लोकल ओरल ट्रेडिशंस जो हमें कहते हैं उनसे हमें कुछ कुछ चीज़ें पता चलती हैं। और एक बुक है, बहुत महत्वपूर्ण बुक है ये, रिलेशन डी मिका michoacán, ये बुक लिखी गई थी फ्रांसिस्कन फेरियो जेमेनियो एल डी एल काला के द्वारा। ये मिड सिक्सटीन सेंचुरी में लिखी हुई बुक है। इसमें हमें पता चलता है ज़्यादातर जो इनका इतिहास है, इनका बैकग्राउंड है, इनका ओरिजिन है और किस तरीके का इनका कल्चर और इनका पॉलिटिकल स्ट्रक्चर था, वो हमें इस बुक से पता चलता है। तो इस बुक के आधार पे हम ज़्यादातर चीज़ें यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो सभी इंडिजीनियस अमेरिकन्स का जो फोर फादर है, पीछे का जो है व्यक्ति, वो तो पैलियो इंडियन ही कहलाता है, मतलब उनके आदिवासी जो थे, उनके फोर फादर थे, वो तो पैलियो इंडियंस थे। लेकिन उसके बाद धीरे धीरे करके आगे आने वाले समय में इन सभी लोगों ने अलग अलग क्षेत्रों में जाके अपने अपने सिविलाइजेशंस और अपने अपने सोशल स्ट्रक्चर्स स्टैब्लिश करे, और वो काफ़ी कॉम्प्लेक्स थे, काफ़ी जटिल थे, एक दूसरे से काफ़ी अलग हो चुके थे। तो सभी के वंशजों को एक ही लोगों से जोड़ना भी सही नहीं होगा, क्योंकि वैसे देखा जाए तो एक ही वंशज रहा होगा। सारे होमोसेपियंस की ये थ्योरी मानी जाती है कि अफ्रीका से निकले थे, लेकिन ये नहीं कहा जा सकता ना कि सब हम अफ्रीकन हैं। अलग अलग जगहों पे जाके जो हैबिटेंट्स बदल गए, जिनका कल्चर, जिनका जीनोम भी बदल गया और काफ़ी सारी चीज़ें बदल गई, उस हिसाब से अगर देखा जाए तो tarascan लोग जो हैं वो माना जाता है कि इनसे पहले जो बेजियो और michoacán ट्राइबल सिविलाइजेशंस जो रहते थे इस क्षेत्र में, उनके वंशज हैं। और इनका तकरीबन 2000 सालों का इतिहास हम इनसे देख सकते हैं कि 2000 सालों से इनके वंशज रहे हैं। इस क्षेत्र में मिचोकन जो ट्राइब्स रहती थी उनके ही ये वंशज हैं और आगे चल के इन लोगों ने जब अपना कल्चरल डेवलपमेंट किया, सोशल स्ट्रक्चर को थोड़ा इसमें तब्दीलियां आई और ये और कंसोलिडेट हो गए, तो ये अपने आप को आगे चल के हो सकता है कि tarascan कहने लगे या हम कह सकते हैं purepecha civilization इनका बन गया। तो इस तरह से चीजें हुई कि सेंट्रल और नॉर्दर्न michoacan जो थे वो मिल के आगे चल के western Mexico में जाके स्टेब्लिश हो गए, वहां पे जाके सेटल डाउन हो गए और वहां पे जाके इनको क्या कहा जाने लगा, purepecha कहा जाने लगा। ये बात हम कह सकते हैं कि ये लोग जो हैं यहाँ पे पहले से नहीं रह रहे थे, तकरीबन 150 बीसी के अराउंड यहाँ पे आके इन्होंने अपने आप को स्टेब्लिश किया है, सेटल डाउन किया है। ये बात हमें पता चलती है आर्कियोलॉजिकल एविडेंस के थ्रू, और जो भी इनके आसपास के सिविलाइजेशंस थे जिनका थोड़ा बहुत भी हमें रिटर्न इतिहास मिलता है उनसे हम ये चीजें पता कर सकते हैं। इनके बराबर में जो aztec empire आया 13वीं शताब्दी में, वो भी चल रहा था, ये भी चल रहे थे 13वीं 14वीं शताब्दी में। तो उनकी जो लैंग्वेज थी वो थी नहुआ लैंग्वेज। नहुआ लैंग्वेज के लोग जो थे और ये लोग जो थे purepecha वाले, ये एक दूसरे से काफी अलग थे, काफी भिन्न थे। हालांकि थे तो सब पहले पैलियो इंडियंस ही, लेकिन आगे चल के इनके बीच में काफी डिस्ट-, डिस्टेंस हो गई थी लैंग्वेज के हिसाब से, कल्चर के हिसाब से, रहन सहन के हिसाब से। तो वो सब चीजें देख सकते हैं हम कि नहुआ लोग इनसे काफी अलग थे, इनको एक साथ जोड़ के हम नहीं स्टडी करते हैं, अलग-अलग स्टडी करते हैं। और नहुआ लोग जो हैं वो aztec empire वाले लोगों को ही मेनली कहा जाता है। तो ये दोनों एक दूसरे के आगे चल के राइवल भी बनते हैं। अब इनका राइज कैसे होता है एज ए एम्पायर, कि एक बड़ा राज्य कैसे बना, एक साम्राज्य, बहुत बड़ा तो नहीं लेकिन छोटा भी जो एम्पायर बना tarascan साम्राज्य, वो कैसे बना। तो ये purepecha सोसाइटी जो है ये 150 बीसी से 350 सीई के अराउंड काफी जो लेट प्री क्लासिकल पीरियड था उसमें ये डेवलप होने लग गई थी। इनका एक सोशल स्ट्रक्चर बन गया था, ये साथ में रहने लग गए थे और ये एक पॉलिटिकल स्ट्रक्चर डेवलप करने की स्टेज पे पहुंच गए थे। तो काफी इनका जो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर था वो ये इस तरह से डेवलप करना चाहते थे और डेवलप किया भी कि एक पूरी तरह से सेंट्रलाइज सिस्टम बनाए कि जिसमें एक राजा की हुकूमत हो, मोनार्की हो और उस राजा के पास पूरी सुप्रीम पावर हो, एब्सोल्यूट रूलर हो, उसी तरह से इन्होंने बनाया भी। उसके बाद आगे चल के धीरे धीरे मिडल और पोस्ट, अ, क्लासिकल पीरियड जब आया 1000 से लेके आप 1350 के आसपास, उस दौर में इन्होंने अपने आप को इस चीज के लिए प्रिपेयर कर लिया था कि अब ये एक किंगडम बना लें या एक एम्पायर बना लें, छोटा किंगडम बना लेते हैं। एम्पायर तो इसको कहा जाता है, वैसे एम्पायर बहुत बड़ा होता है, बहुत वास्ट होता है, इतना बड़ा साम्राज्य इनका नहीं था, सच बात तो ये है।
तो सबसे पहले तकरीबन 1325 में तारीकुरी नाम का एक व्यक्ति था, एक राजा था, इनका पहला राजा उसको माना जाता है, वही इनका फाउंडर माना जाता है। उसने एक जगह पे, जो जगह थी इनकी राजधानी टिजिंग जुआंगटान, ये इस जगह के आसपास के क्षेत्र में अपनी राजधानी को स्टेब्लिश किया। ये तो इनकी मेन राजधानी बनी डेवलप होने के बाद, लेकिन इसके पास में एक छोटी सी जगह पे उसने अपनी राजधानी को स्टेब्लिश किया। और इन्होंने जब ये राजधानी स्टेब्लिश करी, इसके बाद से ही राजा का जो पद है वो काफी महत्वपूर्ण हो गया था। ये व्यक्ति जो है इसका नाम है तारिकुरी। तारिकुरी ने जब राज्य स्थापित किया था, ये इनकी ओरल history में मिलता है कि इसी ने purepecha को स्टेब्लिश किया था, इस साम्राज्य को स्थापित किया था। ठीक है, अब ये लोग जो हैं अपने लीडर की लीडरशिप में एक जगह गैदर होने लग गए, अपने आप को कंसोलिडेट करने लग गए। धीरे धीरे इनके जो है पॉलिटिकल स्ट्रक्चर जो है वो डेवलप हुआ, इनकी मिलिट्री जो है वो डेवलप हुई, और इसके जो बेटे थे टारिकुरी के, उन्होंने इस डायनेस्टी को एक तरह से पूरी तरह से स्थापित कर दिया कि अब यहाँ से एक तरह से एक पॉलिटिकल सिस्टम जो है वो फंक्शन होगा और एक राज्य की तरह हम इसको बिहेव करेंगे। पहले तो आप जानते हैं कि आदिवासी कबीलों में ही रहते थे, तरीका से रहते थे। फिर एक किंगडम किंगमैनशिप का जो कॉन्सेप्ट आया उस दौर में, इनके यहाँ पे किंगमैनशिप का कॉन्सेप्ट कब आया है? इस दौर में आया है, तेरहवीं शताब्दी, चौदहवीं शताब्दी में, 1325 के बाद आया है। उसके बाद इन्होंने इस अपनी राजधानी को स्टेब्लिश कर लिया पूरी तरह से। और ये जो राजधानी है टिजिंग जुंगटान जोंगजान, इसका मतलब होता है place of humming bird. Humming bird आप जानते हैं कि एक सबसे छोटी चिड़िया को कहा जाता है। इसका purepecha भाषा में मतलब होता है। वहां पे इनको क्यों नाम दिया, हमिंग बर्ड्स बहुत रहती होंगी इसलिए नाम दिया, या ये नाम इसको दे दिया गया अपनी राजधानी को, और ये शहर स्थापित हो गया इस tarascan empire की राजधानी के तौर पे। अब यहाँ पे tarascan empire डेवलप हुआ है और इधर जो है तकरीबन 1230 के आसपास से aztec empire चल रहा है, जो कि एक एक्सपांशनिस्ट एम्पायर है। उसकी पॉलिसी ये है कि वो अपने राज्य को विस्तार करना चाहता है। तो जब दोनों राज्य एक दूसरे के पास आएंगे, बाउंड्री शेयर होगी, तो दोनों के बीच में टसल भी होगी, ये भी तय है। लेकिन उससे पहले हमें यह पता होना चाहिए कि इस राज्य की, इस tarascan राज्य की मिलिट्री पावर कैसी थी। तो ये एक इनकी कमाल की चीज थी। aztec empire की मिलिट्री बहुत पावरफुल थी, काफी सुप्रीम थी। हालांकि वो स्पेनिश लोगों से तो हार ही गए, लेकिन इसके बावजूद भी अगर tarascan मिलिट्री की अगर बात करें, purepecha की मिलिट्री की बात करें, तो वो भी काफ़ी अच्छी थी। उनके वॉरियर्स जो थे उन्होंने कई नेबरिंग ट्राइब्स को हराया था, और हराने का उनका इतना गजब का दबदबा था कि उनसे डर के कई आसपास की ट्राइब्स ने इनके सामने घुटने टेक दिए थे, अपने आप को इनका वैसाल स्टेट बनने के लिए न्योता दे दिया था। खुशी खुशी वो कह गए थे कि हम प्योर पेचा के अंडर काम करने के लिए तैयार हैं, अंदर हमें थोड़ी बहुत ऑटोनॉमी दे दीजिए, हम आपके साथ में लड़ाई नहीं लड़ना चाहते। इसका कारण क्या था, इनकी मिलिट्री इतनी ताकतवर क्यों थी? क्योंकि इनकी मेटलर्जी काफी स्ट्रांग थी, इनको हथियार बनाना आता था, इनके पास अच्छे वेपन्स थे, कॉपर, ब्रास, इनके ये मेटल बनाना चाहते थे। आयरन नहीं है, ध्यान रखिएगा, कॉपर और ब्रास के ही वेपन ये बनाते थे, और गोल्ड और सिल्वर की भी मेटलर्जी वर्क इनके मिलते थे, लेकिन आयरन की बात यहाँ पे नहीं होती है, तो वो ध्यान रखिएगा। इनके जो मेटल्स थे वो किससे बनते थे? कॉपर, ब्रास और ऑब्डिश, ऑब्सीडियन जो, जो टूल होता है उससे ये बनाते थे, इस तरह से वेपन बनाते थे। और इनके टूल्स काफ़ी शार्प होते थे, आसपास की सिविलाइजेशंस के कंपैरिजन में काफ़ी बेहतर होते थे, वेल इक्विप्ड होते थे। इसकी वजह से इन्होंने कई सारी ट्राइब्स को हराया और अपने आप को Aztec Empire से भी एक तरह से प्रोटेक्ट रखा और अपनी ऑटोनॉमी को बचाए रखा, अपनी इंडिपेंडेंसी को बचा के रखा। दूसरी तरफ थे नहुआ पीपल, मेनली हम उनको एज़टेक लोगों से ही जानते हैं कि एज़टेक लोग जो हैं वो नहुआ लैंग्वेज बोलते थे, लेकिन और भी कुछ ट्राइब्स थी जो कि नहुआ लैंग्वेज बोलती थी। ये लोग जो हैं ये ज़्यादातर ऑब्सीडियंस पे डिपेंड करते थे, ऑब्सीडियंस टूल्स से ही अपने वेपन्स बनाते थे, उसी से अपनी स्वॉर्ड्स बनाते थे। ये उनका मेन टूल था जो कि उतना स्ट्रॉन्ग नहीं था एज कंपेयर टू कॉपर और ब्रास, और उसके टूल ज़्यादा खतरनाक होते हैं, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं। इसीलिए प्योर पेचा ने पावरफुल Aztec Empire के सामने भी अपने आप को कंसोलिडेट रखा। आर्मी एज़टेक लोगों की ज़्यादा थी, लेकिन इनकी वेपनरी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी नहुआ लोगों से। तो ये चीज़ें थी कि उस दौर में जब बाकी Mesoamerica के लोग जो हैं Aztec Empire के सामने घुटने टेक रहे थे, Aztec Empire के सामने अपने आप को प्रोटेक्ट नहीं कर पा रहे थे, उस समय प्योर पेचा लोगों ने यहाँ पे प्योर पेच अपने आप को प्रोटेक्ट कर पाए एज़टेक इन्वेजन से। ये सब चीज़ें आपको इस दौर में देखने को मिलती हैं। अब tarascan और एज़टेक के बीच में अगर हम देखें रिलेशंस और कंपैरिजन की, तो दोनों की बॉर्डर शेयर होते थे आपस में, बाउंड्री शेयर होती थी, जैसा कि आपको मैंने मैप में दिखाया है पहले से ही। तो ये अगर बॉर्डर शेयर होता है तो दोनों के बीच में रिसोर्सेज को लेके, एक्सपांशन को लेके एक बात है, टसल होगी। तो दोनों इसी चीज के लिए लड़ रहे थे कि कौन टेरिटरी का ज्यादा एक्सपांशन करेगा, इसका कंपटीशन था, कौन ज्यादा रिसोर्सेज का इस्तेमाल करेगा, इसका कंपटीशन था, और उसके लिए दोनों एक दूसरे को काउंटर बैलेंस करने की कोशिश कर रहे थे। ये चीजें चल रही थी। तो तकरीबन आपको पता चलता है कि 1470 के आसपास इन्होंने एक स्ट्रेटेजिकल मूव लिया एज़टेक लोगों के खिलाफ, tarascan लोगों ने एक मूव लिया और टिनोटिटकन शहर के पास में इन्होंने एक तरह से अपनी मिलिट्री को कंसोलिडेट कर दिया और दोनों के बीच में एक समझौता हुआ कि दोनों की मिलिट्री पावरफुल है, हम दोनों एक वॉर में नहीं इन्वॉल्व होना चाहते। पहले कई वॉर हुए थे लेकिन कोई रिजल्ट नहीं लिखना, ना तो एज़टेक सीमा को tarascan लोग भेद पाए और ना ही tarascan सीमा को एज़टेक लोग भेद पाए। इसीलिए क्या होता है कि एक एग्रीमेंट होता है और कहते हैं कि एक फोर्टिफिकेशन प्लेस कर देंगे दोनों जगहों के बीच में कि यहाँ पे आपका किला होगा, हमारा यहाँ पे किला होगा और दोनों के बीच में इस तरह से संबंध चलेंगे, दोनों एक दूसरे के क्षेत्र को ऑक्यूपाई करने की कोशिश नहीं करेंगे। इस चीज से क्या हुआ कि एज़टेक लोगों की तरफ से इनका ध्यान जो है उसको इन्होंने हटा लिया, क्योंकि अब इनको जरूरत नहीं थी, क्योंकि एक संधि हो चुकी थी, एक ट्रीटी साइन हो चुकी थी, एग्रीमेंट हो चुका था, इसीलिए ये सब चीजें हुई। तो उसके बाद इन्होंने दूसरे क्षेत्रों की तरफ एक्सपांशन करना शुरू कर दिया और इनके फोर्ट्रेस आपको दिखेंगे कुछ आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज जहां से हमें पता चलता है tarascan मिलिट्री पावर का। तो फोर्ट्रेस ऑफ अकामबारो जो है वो देखने को मिलता है कि ये किस तरीके का फोर्ट्रेस इन्होंने बनाया, कि किस तरह से इनकी मिलिट्री यहाँ पे रहती थी और अपनी सीमाओं को प्रोटेक्ट करने में ये सक्षम थे ये लोग। तो इस तरह से चीजें चलती थी, संख्या में भले ही कम थे लेकिन फिर भी अच्छा डेवलप था उस दौर में। अब बात करते हैं, देखिए अस्सी हजार की तादाद उस जमाने में थी, जो जब मैं बात कर रहा हूँ चौदह सौ शुरुआत में चौदह सौ के आसपास के समय में, उसके बाद संख्या और भी बढ़ी है तो उसकी भी हम बात करेंगे आगे। उसके बाद बात आती है कि भले ही इनके बीच में एक कॉन्फ्लिक्ट हो, टसल हो, लेकिन दोनों के बीच में ट्रेडिंग रिलेशंस भी थे। ये भी हमें आर्कियोलॉजिकल एविडेंस मिलते हैं कि दोनों के इन्होंने जो टूल्स बनाए वो एज़टेक में मिलते हैं, एज़टेक ने जो टूल्स बनाए वो इनके पास मिलते हैं। तो ट्रेडिंग इनके बीच में होती थी और कुछ लोकल ट्राइब्स के जो लोग थे वो मिडल मैन का काम करते थे, इनके एक जगह से सामान को खरीद के दूसरी जगह बेचते थे, तो वो एक बफर जोन की तरह भी काम होती थी। और दूसरी तरफ कल्चरल एक्सचेंज भी था, अगर आर्टिस्टिक स्टाइल की बात करें, लेकिन थोड़ा लिमिटेड था। जो इनकी पोट्री थी, हैंडमेड पोट्री जो बनाते थे, वो आपको देखने को मिलता है कि दोनों पे एक दूसरे का प्रभाव था कि एक पोट्री को अगर आप दूसरी जगह ले जाते हो तो लोग उससे सीखते ही हैं, वो सीख के उस जैसा कुछ बनाते हैं और उस तरीके की पोट्री वहां पे भी डेवलप होने लग गई। तो एक दूसरे के ऊपर थोड़ा प्रभाव भी पड़ता है जब आसपास की सभ्यताएं एक दूसरे के साथ बॉर्डर शेयर करती हैं, एक दूसरे के साथ किसी भी तरीके का रिलेशनशिप शेयर करती हैं। अब बात आती है कि आगे चल के साम्राज्य किस तरीके का था, सारी चीजों की थोड़ी-थोड़ी बात कर लेते हैं, पॉलिटिकल स्ट्रक्चर, सोसाइटी, इन चीजों की बात कर लेते हैं। तो 1325 में राज्य का स्थापना हुई, राज्य की स्थापना हुई। 1350 से लेके तेरह पंद्रह सौ बीस का जो पीरियड है उसको कहा जाता है टेरियाकुरी फेज। टेरियाकुरी फेज क्योंकि टेरिकोरी ने इसके साम्राज्य की नींव रखी थी, उसको यहाँ पे वैसे वो पोस्ट क्लासिकल पीरियड माना जाता है अमेरिका के इतिहास में, लेकिन इसको इस क्षेत्र के संदर्भ में उसको टारिकुरी फेज कहा जाता है। उस समय इनकी जो राजधानी थी वो सबसे बड़ा लार्जेस्ट सेटलमेंट थी और लेक पेटजुकुआरो के पास इनकी राजधानी ये टजिंक जून टान जन जो है वो बसी हुई थी। ये एक बहुत ही हाईली सेंट्रलाइज साम्राज्य था जिसमें राजा के पास पूरी सुप्रीम पावर हुआ करती थी। हायरार्कीबल कल जो है पॉलिटिकल स्ट्रक्चर होता है। मोनार्की में आप जानते ही हैं कि राजा का बेटा ही राजा बनता है, किंग के बाद उसका बेटा जो है वो अगला किंग बनेगा। इस तरह से ही चीज़ें चलती हैं, वही चीज़ें यहाँ पे चल रही थी। नब्बे से ज़्यादा यहाँ पे शहर थे। 1522 में ये माना जाता है कि इनके बेसिन की आसपास की जो पॉपुलेशन है वो अस्सी हज़ार के आसपास थी और इनके शहर की पॉपुलेशन भी तकरीबन पैंतीस हज़ार के आसपास थी। हालांकि कुछ अकाउंट जो है इसको ज़्यादा बताते हैं, उनका तो ये मानना है कि एक लाख के आसपास तो इनकी आर्मी की संख्या थी जब 1522 की बात करेंगे, वो भी मैं आपको आगे दिखाऊंगा। इनके राजा को कसोन की या कजोन्स की कहा जाता था, जो कि एडमिनिस्ट्रेशन तो करता ही था, रूलर तो होता ही था, लेकिन उसके पास बाकी पावर भी होती थी, कुछ रिलीजियस पावर भी हुआ करती थी और भी उसके पास कुछ ताकतें होती थी। तो राजा की सुपीरियरिटी तो आप जानते हैं कि जो भी मेजो अमेरिकन सिविलाइजेशन जहाँ पे भी किंगमैनशिप रही है वहाँ पे राजा का पद थोड़ा ताकतवर हुआ करता था, उसके पास अनलिमिटेड पावर होती थी, उसके पास रिलीजियस, उसको मिडल मैन भी माना जाता था कि गॉड और आम आदमी के बीच का ये मिडल मैन है, ये इंटरमीडिएटरी है जो हमारे ऊपर रूल करने के लिए ईश्वर के द्वारा अपॉइंट किया गया है। तो इस तरह से चीज़ें थी। उनका अगर एग्रीकल्चर बेस्ड इकोनॉमी थी, साथ में और भी आर्ट ट्रेड पे भी डिपेंड करते थे, काफ़ी लोग फिशरी पे भी डिपेंड करते थे, लेकिन इरिगेशन सिस्टम अच्छा था, टेरेस प्रोजेक्ट होते थे, टेरेस फार्मिंग यहाँ पे होती थी काफ़ी पहले से। आप जानते हैं कि टेरेस फार्मिंग Mesoamerica में होती थी और मिक्स सिविलाइजेशन के टाइम से आपको मैं पढ़ा रहा हूँ। तो इस तरह से चीज़ें चल रही थी। उसके अलावा कुछ सिग्निफिकेंट गुड्स जो हैं और मटेरियल्स जो हैं उनका ये इंपोर्ट भी करते थे, उसको एक्सपोर्ट भी करते थे, और बेसिक रिक्वायरमेंट की जो चीज़ें थी इनके पास वो सफिशिएंट मात्रा में थी। तो इसका मतलब सभ्यता ठीक ठाक तरीके से चल रही थी, वेल इक्विप्ड थी। उसके अलावा जो एक्स्ट्रा चीज़ें थी, ज़रूरत से अतिरिक्त जो चीज़ें थी उसमें जैसे मेटल वर्क, जो सिल्वर और गोल्ड के नोट्स जो थे, ज्वेलरी जो थी, पोट्री जो थी, शेल्स जो थे, वो भी ये बनाते थे और उसका ये ट्रेड करते थे। जो डिमांड होती थी जहाँ जहाँ वहाँ उसकी ट्रेड होती थी। तो इस तरह से चीज़ें चलती थी। और ये जो tarascan empire था, इसका जो किंग था और जो इसका पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेशन था वो स्टेट इसको पूरी तरह से कंट्रोल करता था। लैंड एलोकेशंस को वो भी कंट्रोल करता था, कॉपर और ऑब्सिडियन माइंस को वो कंट्रोल करता था, फॉरेस्ट और फिशिंग इंडस्ट्री को भी वो कंट्रोल करता था। तो पूरी तरह से कंट्रोल जो है वो सेंटर के पास होता था, क्राफ्ट वर्कशॉप के पास भी के ऊपर भी उसका कंट्रोल हुआ करता था। तो जनरल कंट्रोल उसका देखने को मिलता है इन सभी संसाधनों के ऊपर, स्टेट के सभी रिसोर्सेज के ऊपर उसका कंट्रोल होता था कि कौन कितना क्या बनाएगा, किस तरह से उसका काम में लेगा और उसका कितना किस तरह से स्टेट को उसका एक तरह से टैक्स के रूप में देना पड़ेगा, वो सब चीज़ें यहाँ पे मैनेज कर रखी थी सेंटर के द्वारा। हाईली सेंट्रल सेंट्रलाइज इनकी पॉलिटिकल स्ट्रक्चर था।
अगर उस बुक की बात करें रिलेशंस की, जिसमें मैंने बताया था कि सोलहवीं शताब्दी में जो लिखी गई सबसे ज़्यादा चीज़ें हमें वहीं से पता चलती हैं। इससे पता चलता है कि इनकी जो नोबेलिटी थी वो तीन भागों में बटी हुई थी। एक तो रॉयल्टी जिसमें राजा आ गया, राजा रानी ये सब आ गए। उसके बाद एक अपर और एक लोअर नोबिलिटी होती थी। अपर नोबिलिटी में राजा के एकदम करीबी रिश्तेदार, लोअर नोबिलिटी में उनके दूर के रिश्तेदार, मतलब एक तरह से चलता तो हायरार्की बेस्ड सिस्टम ही था ना, तो अपर लोअर और रॉयल्टी खुद राजा वो है, इस तरह से रहता था। रॉयल्टी जो थी इनकी, जो इनके राजा थे और इनकी जो राजमहल था बेसिकली वो कहाँ पे होता था, इनकी जो सेक्रेड साइट थी इहुजिटीजियो, इहुजिटीजियो के पास वहाँ पे वो लोग जो है रहते थे। कैपिटल के पास ही ये जगह थी, वहाँ पे लोग रहते थे। ये पहले के समय पे इनकी पुरानी कैपिटल भी मानी जाती है, इनका कहना है कि यहाँ पे हमारी पुरानी कैपिटल थी। जब राजा का देहांत होता था और राजा का जब फ्यूनरल होता था, अंतिम संस्कार होता था, तो उस समय आपको एक चीज देखने को मिलती है कि राजा के साथ कई लोगों का सेक्रीफाइस दिया जाता था। राजा के साथ 40 तो मेल स्लेव्स यानी 40 दास जो हैं मेल, उनकी बलि, उनको उसके साथ बलि दी जाती थी। साथ उसकी फीमेल स्लेव्स जो थी, फेवरेट फीमेल स्लेव, उनकी बलि दी जाती थी। उसका जो कुक होता था उसकी बलि दी जाती थी। वाइन बेयरर जो उसको शराब परोसता था उसकी बलि दी जाती थी। टॉयलेट अटेंडर भी होता था उसका अटेंडेंट, उसकी भी बलि दी जाती थी। और अंत में जो डॉक्टर उस राजा को बचा नहीं पाया उस बीमारी से या किसी भी कारण से मरने से बचा नहीं पाया, उसकी भी बलि दी जाती थी। तो काफी लोग हो गए, 7 लोग तो ये हो गए, 40 तो ये हो गए, 7 ये, 47, 48, 49, 50 और 51, 51 लोगों की बलि एक राजा के मरने पे दी जाती थी। और मेजो अमेरिकन कल्चर्स में, मेजो अमेरिकन रिलीजन्स के अंदर ये मैंने आपको चीज़ें बताई हैं कि यहाँ पे इंसान की बलि देना एक कॉमन फीचर था, एक इनका रिचुअल था कि जिसमें बहुत सारी सभ्यताओं में माया सभ्यता, एजटेक सभ्यता, टियोटिचुआन सभ्यता और ये अभी tarascan सभ्यता, इसमें आपको देखने को मिलता है कि या तो अपने राजा के मरने पे या देवताओं को खुश करने के लिए या फिर कोई बड़ी परले आती थी तो देवताओं को खुश करने के लिए मानव बलि दी जाती थी। और हजारों की संख्या में यहाँ पे बलियों के अवशेष मिले हैं कि यहाँ पे ह्यूमन सेक्रीफाइस होता था, कहीं पे चाइल्ड सेक्रीफाइस होता था, कहीं पे लड़कियों का सेक्रीफाइस होता था, कहीं पे जो अपोजिट जो विरोधी सेना थी उसके जो दास थे, जो उनसे जीत के जिन लोगों को दास बनाया गया उनका बलि दी जाती थी। तो यहाँ पे बलि का एक बहुत बड़ा सिस्टम था और यहाँ पे राजा के मरने पे यहाँ पे दिख रहा है आपको कि 51 लोगों की बलि दी जाती थी। इस तरह से चीजें होती थी। राजा को एक रेस्पेक्ट थी और अपने देवताओं के लिए भी ये लोग बलि देते थे। अब इनके रिलीजन की थोड़ी बात कर लेते हैं। रिलीजन को मैं सेपरेटली भी पढ़ाऊंगा क्योंकि हमारी रिलीजन की एक सीरीज चलती है जिसमें हम दुनिया भर के अलग-अलग क्षेत्रों के रिलीजन्स को डिटेल में स्टडी करते हैं। यहाँ पे हम ब्रीफली इसको स्टडी करेंगे। तो इनका जो रिलीजन था वो मेनली इनके सुप्रीम हाई प्रीस्ट के द्वारा लीड किया जाता था, वही इसको चलाता था, वही इसके कानून दायरे सब बताता था कि क्या किस तरह से हमें चलाना है, क्या ईश्वर को चाहिए और क्या ईश्वर चाहते हैं, ईश्वर की पूजा कैसे करनी है, कौन से रिचुअल्स और ट्रेडिशंस को फॉलो करना है। लेकिन इसके अंडर भी कई सारे प्रीस्ट होते थे, priest multi layer priest class होती थी और जो प्रीस्ट क्लास होती थी वो माना जाता है कि वो एक आइडेंटिफिकेशन के लिए टबाको गॉड को पहनती थी अपने गले के अंदर। तो प्रीस्ट क्लास जो पंडित थे इनके, बेसिकली पंडित तो नहीं, मैं प्रीस्ट ही बोलूंगा यहाँ पे, तो वो लोग जो हैं वो ये पहनते थे अपने गले में। उसके अलावा इनका मानना था, जैसे कि हर एक रिलीजन की अलग अलग रिलीजन्स की, कुछ रिलीजन्स में माइथोलॉजी नहीं होती, कुछ में माइथोलॉजी होती है। तो यहाँ पे इनकी जो माइथोलॉजी थी वो ये कहती थी कि पैटजुकुआरो बेसिन जो है, पैटजुकुआरो बेसिन जो इस रिवर बेसिन का जो क्षेत्र है, यही पूरे कॉस्मोस का, इस पूरे यूनिवर्स का सेंटर पॉइंट है। और ये आपको देखने को मिलता है बहुत सारी माइथोलॉजीज में कि हर कोई अपने आप को केंद्र बिंदु मानता है कि हमारा रिलीजन और हमारे लोग ही इस दुनिया का केंद्र है और यहीं से सब कुछ शुरू हुआ है। तो ये मानते थे और कॉस्मोस का केंद्र मानते थे और एटलीस्ट ये पावर सेंटर तो मानती थी पूरी दुनिया का। इनका मानना था, इनकी जो माइथोलॉजी थी, इनकी जो कॉस्मोलॉजी थी, उसमें मानना था इनका कि यूनिवर्स तीन भागों में बटा हुआ है, तीन पार्ट हैं, तीन रेल्म है उसकी। एक तो है स्काई रेल्म, एक है अर्थ रेल्म और एक है अंडरवर्ल्ड, यानी कि एक हम स्काई लोक को बोल देते हैं ना कई बार हेवन लोक, यानी कि स्वर्ग लोक, जहाँ पे ईश्वर का वास होता है। इनके हिसाब से भी यही था कि स्काई लोक में जहाँ गॉड रहते हैं, अर्थ लोक पे जो धरती लोक है उसके ऊपर इंसान रहते हैं, और अंडरवर्ल्ड जो है उसको पाताल लोक माना जाता है। इसके ऊपर इन्होंने ज़्यादा डिटेल में बोला नहीं है, हम रिलीजन का अध्ययन करेंगे तो मैं बात करूंगा। इनके गॉड्स की बात करें तो पैंथियन थे और पॉलीथिस्टिक रिलीजन था, कई सारे देवताओं की पूजा करते थे ये लोग। इनके लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट डाइटी थी वो थे सन गॉड कुर, कुरिकावेरी। देखिए सन गॉड्स की पूजा जो है, सन गॉड की पूजा लगभग आपको दुनिया भर के सभी रिलीजन्स में देखने को मिलती है लगभग। कुरी कावेरी इनके सन गॉड थे। जैसे मैंने आपको टेओटिटकॉन इंसुलेशन में क्या बताया था, सन गॉड का नाम क्या था, ईती। यहाँ पे क्या नाम है, कुरी कावेरी। कुरी कावेरी जो है इनके वाइफ जो थी उनका नाम था कवेरा वापेरी। कवेरा वापेरी जो है ये मदर अर्थ गॉड है, गॉडेस हैं। तो इन दोनों को सबसे महत्वपूर्ण माना गया। और इनके बेटे जो थे उनमें जो सबसे इंपॉर्टेंट इनके चाइल्ड थे उनका नाम था जारा टेंगा। जारा टेंगा जो है वो the moon and the sea goddess हैं, वो इनकी बेटी हैं, इनकी चाइल्ड हैं। तो कुरी कावेरी, कवेरा वापेरी और जारा टेंगा ये इनके सबसे महत्वपूर्ण तीन गॉड हैं। उसके अलावा भी इनकी कई सारी डाइटीज हैं जिनकी ये पूजा करते थे, अलग-अलग तरीके से रीजनल क्षेत्रों में उनकी पूजा होती थी, कुछ लोकल डाइटीज भी थी, उनको लोग मानते थे अपने हिसाब से, लेकिन ये तीन इनके मेन डाइटीज थे।
अब इन्होंने क्या किया कि जब जिस जिस क्षेत्र को ये जीतते चले जा रहे थे वहां पे कुछ लोकल डाइटीज थी, उन लोकल डाइटीज को अपने रिलीजन के अंदर ही कंबाइन कर दिया, उनको मेटामॉर्फाइज कर दिया और अपने गॉड्स के साथ उनकी पूजा वगैरह ये करवाने लग गए कि वहां के लोग एक तरह से जुड़ भी जाएं इनके साथ और इनका जो tarascan रिलीजन है वो थोड़ा एक्सपेंड कर जाएगा, बड़ा हो जाएगा, लेकिन उससे क्या है कि लोग जुड़ते जाएंगे। तो इस तरह से चीज़ें हुई और जिस जिस क्षेत्र में जीत, जीतते गए वहाँ पे वो लोग जो हैं वो इनके tarascan पैंथियन को फॉलो करने लगे। कुरी कावेरी जो सन गॉड हैं उनकी पूजा की जाती थी जब, तो उनके लिए लकड़ियां जलाना, बर्निंग वुड्स, ह्यूमन सेक्रीफाइस करना, ब्लड लेटिंग करना, खून का चढ़ावा करना, एक तरह से ये सब चीज़ें होती थी। उसके अलावा पिरामिड्स बनाए जाते थे अपने गॉड्स के लिए, ये उनको सम्मान देने के लिए। इस तरह के कई को-, इन्होंने, अ, पिरामिड्स बनाए, जैसे 5 पिरामिड्स तो इनके, इनकी राजधानी में मिले, च-, 5 इनके मिले हैं इनकी जो दूसरी सेक्रेड साइट्स है जहाँ पे इनकी रॉयल्टी रहती थी। तो यहाँ पे कई सारे पिरामिड्स मिले आपको। पिरामिड ऑफ मून और पिरामिड ऑफ सन जितने बड़े इस पिरामिड्स तो यहाँ पे नहीं दिखेंगे, वो तो बहुत बड़े पिरामिड हैं टियोटिचकुआन सिविलाइजेशन के, लेकिन यहाँ पे भी आपको बड़े-बड़े सिविलाइ-, अ, पिरामिड देखने को मिलेंगे जिनके कई बार आपको बेस भी इतने इतने बड़े मिलेंगे, 420 मीटर लंबे लंब-, चौ-, लंबाई चौड़ाई वाले बेस मिलेंगे उनके। ये चीज़ें हैं। अब इनका जो रिलीजन था उसमें ऐसा नहीं है कि mesoamerica के बाकी रिलीजन से के साथ पूरी सिमिलरिटीज हैं। जैसे mesoamerica में कई और कॉमन गॉड्स थे जो कि आपको देखने को मिलते हैं कि सारे ही मेसोअमेरिकन कल्चर्स में उनको देखने को मिलते हैं। जैसे एक रेन गॉड से टलालोक, ये आपको ज़्यादातर सिविलाइजेशंस में दिखेंगे, माया सभ्यता में दिखेंगे, एस्टेक में दिखेंगे, लेकिन यहाँ पे नहीं दिखेंगे। एक फीदर सरपेंट गॉड है जो कि एक की फीचर दिखता है आपको मेसोअमेरिकन रिलीजन्स का, ये यहाँ पे नहीं देखने को मिलता है। उसके अलावा बाकी जो, अ, कैलेंडर हैं, किसी के कैलेंडर तो बहुत फेमस थे, आप जानते हैं कि माया सभ्यता का कैलेंडर फेमस था, लेकिन इनका भी एक कैलेंडर था जिसमें 18 मंथ होते थे, अ, 18 मंथ होते थे, हर मंथ के अंदर 20 दिन होते थे। हर दिन तो लगभग कितने हो गए, 360 दिन तो ये हो गए, 5 दिन का हिसाब ये किस तरह से रखते थे वो हम, अ, श्योर नहीं है, लेकिन उसकी भी हम जब बात करेंगे इनके रिलीजन की अलग से तो मैं उसके बारे में आपको रिसर्च करके ज़रूर बताऊंगा। इनका आर्ट एंड आर्किटेक्चर काफ़ी पॉपुलर था, इनका एक बहुत ही यूनिक फीचर था। अगर बात करें मेसोअमेरिकन सिविलाइजेशंस की तो ये ज़्यादातर सिविलाइजेशन में आर्ट एंड आर्किटेक्चर काफ़ी कमाल का था। इन्होंने जिस तरीके से अपने पिरामिड्स को बनाया, रेक्टेंगुलर और सर्कुलर शेप्स में बनाया है, स्टेपीज के, रेक्टेंगुलर और सर्कुलर स्टेप्स वहाँ पे बनाए हैं पिरामिड्स के, जिनको याकुता, याकाटा कहा जाता था। यहाँ पे आपको की होल्स वाले पिरामिड्स भी, शेल वो भी दिखेंगे और रेक्टेंगुलर शेप के पिरामिड्स भी देखने को मिलेंगे कई, जिसमें इतने बड़े मिलेंगे कि पन-, साढ़े चार सौ मीटर का, 440 मीटर लॉन्ग लंबा प्लेटफॉर्म भी आपको देखने को मिलता है। तो इतने बड़े बड़े पिरामिड बनाना मतलब आर्किटेक्चर तो कमाल का था ही, तभी तो बनाए। उसके अलावा इन वो, अ, याकाटाज को ये जिस तरह से बनाते थे, वाल्केनो, वैल्कनोज से जो स्टोन निकलते थे, लावा से जो निकलते हैं, पत्थर बन गए जो बन बन के चट्टाने बन गई, उनका इस्तेमाल करके बनाते थे। और कमाल का उसमें, अ, आर्ट क्राफ्ट होता था, कमाल का उसमें काम करते थे लोग, ऐसी बात नहीं है। उसके अलावा इन यकाटाज के सामने, इन स्क्रिप्चर्स के सामने ऑफरिंग्स होती थी, सेक्रीफाइस ऑफरिंग्स होती थी, मानव बलि देना और जितनी भी बलि दी जाती थी, जो भी चीज़ें ऑफरिंग्स करते थे लोग वो उनके सामने करते थे, उनको एक तरह से सेक्रेड साइट्स की तरह इस्तेमाल करते थे। उसके अलावा आपको देखने को मिलता है कि यहाँ पे वो ओल्मेक सिविलाइजेशन वाला बॉल गेम भी देखने को मिलता है। Mesoamerica की जो ओल्मेक सिविलाइजेशन थी, उन्होंने रबड़ बनाना सीख लिया था, आपको मैंने बताया था, और उन्होंने रबड़ की बॉल बनाना सीख लिया था, और वो रबड़ बॉल गेम जो है वो पूरे मेजो अमेरिकन कल्चर्स में कहीं ना कहीं पहुंच गया, और यहाँ पे भी वो पहुंच गए। यहाँ पे भी कुछ ऐसे कोर्ट्स देखने को मिले हैं जिसमें ये बॉल गेम खेलते थे। इनकी जो पोट्री है वो भी काफ़ी पॉपुलर है, काफ़ी sharp popular, highly decorated pottery इन्होंने बनाई, जिसमें इस तरीके की पोट्री देखने को मिलती है। स्पर शेप्ड, स्पर, स्पाउटेड जार इन्होंने बनाया है, ट्राइपॉड बॉल्स इन्होंने बनाई है, एनिमल्स और प्लांट जैसे कुछ फॉर्म के इन्होंने वेसल्स बनाए हैं, मिनिएचर वेसल्स भी इन्होंने बनाए हैं, छोटे-छोटे इनके पाइप्स भी आपको देखने को मिलते हैं। तो काफ़ी अच्छी पोट्री इन्होंने बनाई और उसको डेकोरेट भी बहुत ही कमाल के तरीके से इन्होंने किया है। उसके अलावा इनके आर्ट में आपको स्किलफुल इनका मेटल वर्क तो देखने को मिलता ही है, सिल्वर और गोल्ड में इन्होंने जिस तरीके की ज्वेलरी बनाई है। उसके अलावा ऑब्स्टिशियन जो मेटल जो टूल है उसका भी इस्तेमाल इन्होंने किया है, उसके से भी इन्होंने कई सारे टूल्स और ज्वेलरी बनाई है। तो काफ़ी अच्छी इनकी आर्ट एंड आर्किटेक्चर था उस दौर के हिसाब से, ये इन्होंने किया। और कुछ टूल्स आप यहाँ पे देख सकते हैं, इस तरीके की धातुओं का इस्तेमाल करके इन्होंने जो जो टूल्स बनाए, कॉपर और ब्रास का भी इनको नॉलेज था, तो उससे भी इन्होंने चीज़ें बनाई हैं। अब बात करते हैं फाइनली इनके डिक्लाइन की। तो इतनी बड़ी सभ्यता थी, ठीक ठाक तो चली रही थी, और आर्ट आर्किटेक्चर था, राजा राजा शासन चला रहा था, सब चीज़ें ठीक थी। अब अचानक से क्या हुआ, और इनकी तो मिलिट्री की भी मैंने बात करी कि मिलिट्री भी ठीक थी, अच्छी थी। अब आप जानते हैं कि यूरोपियंस यहाँ पे पहुँच चुके थे, स्पेशली स्पेनिश लोगों ने उस समय Mesoamerica में अपना दबदबा जमा के रखा था, और उन्होंने पावरफुल Aztec Empire को 1521 में हरा दिया था। स्पेनिश एक कॉन्स्क्वेडर था, एक इन्वेडर था जिसका नाम था हर्नस कार्टेस। इस हर्नन कार्टेस ने किस तरह से Aztec Empire को हराया, ये मैंने आपको Aztec Empire में पढ़ाया है। इसको हराया ना, उस समय Aztec Empire ने मदद की गुहार लगाई थी किसके सामने, tarascan empire के सामने। इनको कहा था कि हमारी मदद कर दो स्पेनिश लोगों को हराने में, लेकिन tarascan लोगों ने मदद करी नहीं। और उस समय tarascan राजा जो था, जिसको कजोन्स्की कहा जाता है, कजोनकी कहा जाता है, उसका नाम था टेंगा हुआन, टेंग, टेंगा हुआन सेकंड ये था उस समय। इसको पता जब चलता है कि 1521 में Aztec Empire हार गया है और स्पेनिश लोग यहाँ पे आ गए हैं, तो इसने अपने दूतों को स्पेनिश लोगों के पास भेजा, कुछ गिफ्ट भेजे, कुछ अपना पैगाम भेजा और कहा कि हमारे ऊपर अटैक मत करना। बेसिकली यही था कि हम आपके साथ बातचीत करने के लिए तैयार हैं, ये सब चीज़ें हो रही थी। तो दूत भेज के ये सब चीज़ें हुई, लेकिन कॉर्टेस की पॉलिसी अलग थी। कॉर्टेस, कॉर्टेस चाहता था कि वो इस क्षेत्र को भी जीते और स्पेनिश साम्राज्य को और बड़ा करे, एक्सपेंड करे अमेरिकी महाद्वीप के अंदर। तो 1522 में स्पेनिश फोर्स जो है क्रिस्टोबॉयल डी ओलिड के लीडरशिप में आती है और Purépecha टेरिटरी में पहुंचती है। वहां पहुंचते ही वो देखते हैं कि तकरीबन एक लाख की सेना Purépecha आर्मी के पास है। अब ये संख्या छोटी या बड़ी भी हो सकती है, छोटी ही मानी जाएगी इससे, लगभग लगभग एक लाख की बताई गई है। तो एक लाख के आसपास की आर्मी थी Purépecha की, अच्छी आर्मी मानी जाती थी, लेकिन इसके बावजूद भी Purépecha की आर्मी ने इनका मुकाबला नहीं किया, बल्कि क्या कर दिया कि कहा कि हम लड़ाई नहीं लड़ेंगे। और इसके राजा ने स्पेनिश लोगों के सामने अपने आप को झुका दिया और सबमिट कर दिया, और इसका स्पेनिश का, स्पेन का वैसाल स्टेट बनने के लिए वो तैयार हो गया, एक लाख की आर्मी होने के बावजूद। तो एज़टेक साम्राज्य ने घुटने नहीं टेके थे, उन्होंने लड़ाई लड़ी, हालांकि वो हार गए, लेकिन यहाँ पे Purépecha जो है पहले ही इनके सामने हाथ मान लेता है और वो कहता है कि हम, मुझे थोड़ी सी ऑटोनॉमी दे दो, बाकी हम तुम्हें एक तरह से सबमिशन दे रहे हैं, हम तुम्हारा वैसाल स्टेट बनने के लिए तैयार हैं। तो ये चीज़ें हुई भी, लेकिन उससे स्ट्रक्चर थोड़ा बदल गया। पॉलिटिकल स्ट्रक्चर जो पहले राजा चलाता था अब दो लोगों के हाथ में आ गया। एक तरफ से स्पेनिश गवर्नर जो है उसको भी लोगों को एक तरह से सम्मान देना पड़ता था, उसको भी एक तरह से क्या कह सकते हैं कि यहाँ के जो लोग थे दोनों को, अपने राजा को भी एक तरह से वो देना पड़ता है, सम्मान देना पड़ता है, और उनको भी देना पड़ता है, और उनको दोनों को ट्रिब्यूट पे करना पड़ता है, पैसा देना पड़ता है, टैक्स पे करना पड़ता है। तो स्थिति थोड़ी मतलब केओटिक हो गई थी। जैसे कि आपको पता है बैटल ऑफ प्लासी के बाद क्या हुआ था, सिराजुद्दौला की तो डेथ हो गई थी, लेकिन मीर कासिम को बनाया, फिर मीर जाफर को बनाया पहले वहाँ पे नवाब, फिर मीर कासिम आया। लेकिन उस समय दो अलग अलग चीज़ें काम कर रही थी। एक ईस्ट इंडिया कंपनी काम कर रही थी जो कि अपने हिसाब से रोल चलाना चाहती थी, उसके पास पावर बहुत ज़्यादा थी। नवाब जो है उसके पास कुछ एडमिनिस्ट्रेशन पावर थी, तो एक तरह से खिचड़ी बन गई थी। लेकिन उसी वजह से बाद में चल के और लड़ाइयाँ हुई। उसी तरीके से यहाँ पे भी हुआ कि स्पेनिश लोगों ने ये देखा कि टेंगा हुआन जो है वो अभी भी डिफैक्टो रूलर है और उसके साम्राज्य के लोग जो हैं उसको ज़्यादा सम्मान देते हैं, उसको ज़्यादा ट्रिब्यूट देते हैं, और स्पेन को तो अभी बिल्कुल छोटा सा पार्ट मिलता है रिसोर्सेज का। तो इसीलिए हमें क्या करना चाहिए, इस पूरे साम्राज्य को पूरी तरह से ही हरा देना चाहिए। तो उन्होंने फाइनली क्या किया, एक और रूथलेस कॉन्स्क्वेडर था, इन्वेडर था, नूना डी गुजमान, इसकी लीडरशिप में अपनी आर्मी को भेजा इसकी राजधानी में Purépecha में। और उस समय एक लड़ाई होती है, उस लड़ाई में इनका जो किंग होता है उसको मार दिया जाता है, तजांग खुआन को मार दिया जाता है चौदह फरवरी 1530 को, और ये पूरा साम्राज्य जो है ये पत, पतन इसका हो जाता है, ये डिक्लाइन कर जाता है, खत्म हो जाता है, इसका अस्तित्व खत्म हो जाता है। हालांकि यहाँ लोग तो रह ही रहे थे, वो लोग जो हैं उनको दास बना लिया, उनको पनिश किया गया, उनको उनके ऊपर अपना रूल थोपा गया, किसके द्वारा, स्पेनिश लोगों के द्वारा। तो यहाँ पे जो सभ्यताएं रह रही थी उनके साथ क्या हुआ फाइनली कि यहाँ पे इन यूरोपियंस का दबदबा बन चुका था। अब ये वाला जो क्षेत्र है जिसकी हम बात कर रहे थे इतनी देर से, इस पे पूरी तरह से रूल किसका हो गया था, स्पेनिश लोगों का। इनको आज़ादी कब मिली है, आगे चल के नाइनटीन सेंचुरी में।
तब जाके ये mexico बन गया, कोई यूनाइटेड स्टेट्स बन गया, कोई ब्राज़ील बन गया, कोई पेरू बन गया। ये पेरू, अर्जेंटीना, चिले, एक्वाडोर, इस क्षेत्र में एक समय पे इनका सिविलाइजेशन थी। तो अब अलग अलग डेमोग्राफी हो गई है अलग अलग ज्योग्राफी हो गई है अलग अलग पॉलिटिकल यूनिट्स हो गई हैं, लेकिन उस दौर में अलग सिचुएशन थी और बाद में ये बदल गई। ऐसा होता है। अब प्योर पेच सिविलाइजेशन जो है, यहाँ पे जो लोग रह रहे थे, भले ही राजा मर गया था, राजा को मार दिया गया था, अब इनको क्या है कि रूल कौन करने लग गया? यूरोपियन बेस्ड जो यूरोपियन लोग थे वो इनको रूल करने लगे। कई लोगों को यहाँ पे गुलाम बनाया गया, कई लोग जो हैं वो बीमारियों की वजह से मर गए। आपको पता है, मैंने बताया था कि बहुत सारे डिजीज़ लेके आए थे, स्मॉल पॉक्स की वजह से बहुत सारी पॉपुलेशन मारी गई थी अमेरिकी महाद्वीप की। तो ये चीज़ें हुई, लेकिन फिर भी कुछ लोग बच गए। और आज के समय अगर आप देखेंगे तो उस क्षेत्र में जहाँ पे ये लोग रहते थे, western Mexico में आज भी तकरीबन एक लाख चालीस हज़ार के आसपास संख्या जो है वो इस एथनिसिटी की रहती है, प्योर पेच एथनिसिटी की, जिसको जो भाषाएं ये बोलते हैं उस समय जो बोली जाती थी उसमें कुछ भाषाएं थोड़ी थोड़ी डेवलप हो गई, लेकिन वही बोलते हैं। और चेरान और पेट्सकुआरो वाला जो क्षेत्र है उसका जो बेसिन है वहाँ पे लोग रहते हैं, उन टाउन्स में रहते हैं। ये अपने लाइवलीहुड के लिए फिशरी पे मेनली डिपेंडेंट हैं, फिशरमैन हैं ये, यहाँ पे मछुआरे हैं। और इनका जो है इसी क्षेत्र में आपको देखने को मिलता है कि michoacán जो स्टेट है, michoacán स्टेट जो है mexico का, वहाँ पे आपको मेनली देखने को ये मिलते हैं। तो ये थे tarascan पीपल। और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है ये जो क्षेत्र है, यहाँ पे इस क्षेत्र में ये लोग रहते हैं। एक लाख चालीस हज़ार के आसपास की आबादी इनकी रहती है। होपफुली चीज़ें क्लियर हुई होंगी। पेरा प्योर पेचा, tarascan civilization जो भी है, इसको आपने डिटेल में डिस्कशन में पूरा लास्ट तक वीडियो देखा है तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और साथ ही Success Plus Academy के बाकी प्लेटफॉर्म्स के साथ भी जुड़िए, जैसे एप्लीकेशन है, यहाँ पे आप जुड़ेंगे तो आपको इन वीडियोस की पीडीएफ्स मिल जाएंगी और इनसे रिलेटेड और वीडियोज़ भी मिल जाएंगे। इन वीडियोज़ को आप जाके देख सकते हैं। साथ ही Success Plus Academy के जो प्रीमियम कोर्सेज हैं उनको भी एक्सेस कर सकते हैं। बहुत ही अप्रोप्रिएट प्राइस में आपको सब कुछ मिलेगा हर एक कोर्स में, जैसे मॉडर्न history, worldhistory और भी कोर्सेज यहाँ पे जो अपलोड हो रहे हैं उनमें आपको इन वीडियोज़ की वीडियो फाइल तो मिलेगी, लेकिन साथ साथ में नोट्स हैं, उनसे रिलेटेड टेस्ट हैं, वो भी मिलेंगे, ताकि आप अपना आकलन भी कर सकें कि जितना आपने पढ़ा है वो आपको कितना आता है। तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ पे मिलेंगी। साथ ही आप चैट सेक्शन के माध्यम से मुझसे जुड़ सकते हैं कि कोई भी आपका डाउट हो, कोई भी सजेशन हो, वो आप वहाँ पे पूछ सकते हैं। साथ ही Instagram हैंडल पे भी पूछ सकते हैं, Telegram पे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। सभी माध्यमों से जुड़िएगा और Success Plus Academy के साथ जुड़े रहने के लिए आप सभी का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much for watching this video. Have a good day. See you next class.